गठवाला खाब में लिसाड थामेदार को लेकर विवाद शुरू हो गया है गठवाला चोधरी राजेंदर सिंग में लिखी इस थामे के थामेदार है लेकिन ग्यारा गाउं के लोगों ने हसनपुर गाउं के महिपाल सिंग को थामे की पगडी पहना दी है विवाद की आशनका को देखते हुए भारी फोर्थ भी तैनात रही राजिंदर सिंग का कहना है कि कुछ लोग समाज को तोड़ने का परियास कर रहे हैं जो बरदास नहीं किया जाएगा और जल्ब पंचायत बुलाई जाएगी गठवाला खाप के 52 गाओं हैं और लिसाड बहावडी लाग फुगाना खरड पुरा महादेव सोंजनी थांबे हैं वहीं हसनपुर के धरम परकास का दावा है कि वह थांबेदार हैं भले ही महीपाल सिंग को थांबेदार बनाया गया हो लेकिन यह विवाद जल्द थमने वाला नहीं है खापों में लगातार विवाद की स्थिव बन रही है पिछले दिनों बुडिहान खाप चोधरी को लेकर भी विवाद की स्थिव बनी थी कि मेरी बाह सब्सक्राइब जिटना भी हरतेरे परियास होगा मैं पूरे थांबेदे को देखें कर देखें कि हर बच्चे मारे चार बच्चे वह बच्चा नहराज हो जासए तो उसमत तो आहराद ही वह बनावज है कि मेरी बाद सा पगड़ी ते चाहमती है एक तो अपार जो है वूंसा स्वैमती है ठीक एसा है यहां पर कोई थंबेदार नहीं है अगर वो थंबेदार था तो मारे परिवार से ही था पैल लेकिन उनके बाद में यह थंबा भी मारे बही है और खाप की तो ही लेकिन थंबा यह हसनपुर में कोई थंबेदी नहीं थी और ना है हसनपुर के तो महारे बाबबाजी जो थे बल्देव सिंह उनके शिकट्री थे असनपुर के उनके बाद सिकट्री भी कोई नहीं है आज अगर यह पगड़ी रसम करी गई इस तरह के लोग जो समाज को तोड़ने का काम कर रहे हैं जैसे आतंकवाद यूझ के का इसाब किताब है इस तरीके से लोगों का इसाब किताब है यह भी एक आतंकवाद做 wonderful रहे समाज को तोड़ना काम चाहरे अगर यह बाहर पगडी मदान में बांदी जाति अगर पगडी थी तो पांद कर देखते समाज को कितनी आनी होकती उन्हें पता लगता बाई जो है पगडी बांदी यह दा बल्जीत सिंग का भी फोन आया था मेरे बाब उनकी कोई सहमती है किशी भी कि सब्गी ना वे सुईकार करते ही स्चीज को उन्हें भी पता है उन्होंने जो एंसधे वो मांगजा ता हमना बाई अड़डड़ा दो लेकिन इनके पास कुछ और तीन-स साल पुराना किस्सा बता रहे तीन-स साल पुराना किस्सा कोई आद्मी ही नहीं है सा यह कोई पगड़ी नहीं, यह सरफ डरामा करागा, समाज को तोड़ने का, यह कोई पगड़ी नहीं है, इसकी कोई मान्याता नहीं, अभी जल्दी जो है, मतलब हमारे लिसार जो थंबा है, क्यारा गाउं है, उनकी पंचाद बहुत जल्दी होगी, आज मैं बात चीत करगे, जल्दी तरीक टेले में.